नमस्कार दोस्तों, आप सभी का yah kaise 2 चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से एक योजना लॉन्च की गई है, Mukhyamantri Ladli Behna Yojana. दोस्तों, इसमें आपको क्या बेनिफिट मिलेगा, इसमें एलिजिबिलिटी क्या है और आपको इसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए और इसमें कितना पैसा मिलता है, ये सब कुछ आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे मैं इन वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ पे मुख्यमंत्री की तरफ से Mukhyamantri Ladli Behna Yojana, दोस्तों यहाँ पे ये योजना लॉन्च की गई है। दोस्तों, इस योजना में महिलाओं को हर महीने एक हजार रुपये मिलेगा। तो दोस्तों, आप लोग इसमें एलिजिबल हैं कि नहीं, आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, चलिए सब कुछ बता देता हूँ। दोस्तों, इस योजना में शामिल होने के लिए जो पात्रता है, आप देखिए मध्य प्रदेश के स्थानीय निवासी होना चाहिए, आपको महिला विवाहित होना चाहिए, विधवा हो या जो भी हो, लेकिन वो विवाहित होना चाहिए और आपकी उम्र तेईस से साठ साल के बीच की होनी चाहिए और परिवार की कमाई ढाई लाख से कम की होनी चाहिए और परिवार का कोई सदस्य आयकर दाता ना हो। दोस्तों, आप लोग इनकम टैक्स वगैरह न पे करते हो तभी आप लोग इस योजना में देखिए लाभ ले पाएंगे। और परिवार में कोई सरकारी नौकरी में ना हो, तो दोस्तों से आप लोग इस क्राइटेरिया फॉलो करते हैं तो दोस्तों आप लोग एलिजिबल हैं, आप लोग इसमें देखें आवेदन कर सकते हैं। और जैसे आप लोग इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो डॉक्यूमेंट क्या क्या लगता है वो भी बता देता हूँ। इसमें आप अपना आधार कार्ड होना चाहिए, आपका आधार कार्ड हो, बैंक अकाउंट होना चाहिए और समग्र पोर्टल द्वारा जारी आईडी होना चाहिए और एक मोबाइल नंबर होना चाहिए। दोस्तों से आपके पास समग्र आईडी नहीं है तो आप लोग समग्र आईडी कैसे ले पाएंगे वही बताऊंगा। और दोस्तों, जो वीडियो आप लोग देख रहे हैं इसके डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा, आप लोग यहाँ पे देखिए Mukhyamantri Ladli Behna Yojana इस साइट पे आ जाएंगे। और दोस्तों से आप लोग समग्र आईडी लेना चाहते हैं तो उसका भी डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा, जैसे आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आ जाएंगे। तो दोस्तों से आप लोग पंजीकरण करना चाहते हैं तो यहाँ परिवार को पंजीकृत करें, आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे दिशा निर्देश दिया गया है कैसे आपको यहाँ पे आवेदन करना है। तो दोस्तों जैसे आप लोग यहाँ पे आवेदन कर देते हैं, फिर जैसे आप लोग प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ समग्र कार्ड प्रिंट करें, यहाँ पे क्लिक करके आप लोग प्रिंट कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे केवाईसी करना आपको जरूरी होता है, तो यहाँ पे ऊपर देखें ई केवाईसी करें, यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको केवाईसी कर लेना है। यहाँ सदस्य का समग्र आईडी प्रविष्टि करें। दोस्तों जैसे आप लोग आवेदन किए, आईडी आपको ऐड करना है या कैप्चा कोड को फिल करना होगा, खोजे यहाँ पे क्लिक करना है। दोस्तों फिर यहाँ पे आपको आधार कार्ड को देखे वेरिफिकेशन को कंप्लीट कर लेना है। दोस्तों बस यहाँ पे इतना कर लेना है। दोस्तों इससे आपको समग्र आईडी मिल जाती है। दोस्तों से आप लोग आवेदन करना चाहते हैं, जैसे आप लोग गांव से आते हैं तो दोस्तों आपको अपने प्रधान के पास जाना होगा और जैसे आप लोग शहर से आते हैं तो आपको अपने वार्ड में जाना होगा, या कहीं कैंप लगा हो तो आप लोग कैंप में जा सकते हैं। दोस्तों जो आपको डॉक्यूमेंट बताया हूँ, जो ये आईडी बताया हूँ, ये सब कुछ आपको वहाँ पे ले जाना होगा। दोस्तों उसके पहले जैसे आप लोग वहाँ पे जाएंगे आपको एक फॉर्म मिलता है। आप लोग जैसे फॉर्म भी चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्लिक करना होगा। दोस्तों फॉर्म को आपको कैसे सबमिट करना वही बता देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आप लोग देखते हैं Mukhyamantri Ladli Behna Yojana 2023 आवेदन हेतु आवश्यक जानकारी का पृथक, और यहाँ आवेदक की समग्र आईडी। तो दोस्तों आपको यहाँ समग्र आईडी ऐड करना है, आधार नंबर आपको यहाँ पे लिखना होगा, आवेदिका का नाम यहाँ पे लिखना है, आवेदिका के पिता पति का नाम लिखना है, जन्मतिथि आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे लिखना होगा, आवेदिका का पता आपको पूरा अपना फुल एड्रेस यहाँ पे लिखना होगा, और गांव शहर जो है वो लिखना है, वार्ड है वो लिखना है, जिला, पिन कोड सब कुछ लिखना है, आवेदिका का मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे लिखना होगा, और वर्ग सामान्य जो भी देखिए आप कैटेगरी से आते हैं यहाँ पे आपको टिक करना है। और क्या शासन से विधवा या निःशक्त इत्यादि पेंशन प्राप्त कर रहे हैं, अगर आपको पेंशन मिलती है तो यस करना है, नहीं आपको नहीं पे करना है। और यहाँ विवाह की स्थिति, विवाहिता है, तलाकशुदा है, विधवा है या जो भी है आपको यहाँ पे टिक करना है। और आवेदिका द्वारा की गई घोषणा, तो दोस्तों यहाँ पे आपको सभी पे टिक कर देना है, यहाँ पे पढ़ लेना अच्छे से, फिर यहाँ पे सभी पे टिक करना है। दोस्तों इतना कर लेना है। फिर आपको देखिए अपने ग्राम सभा प्रधान के पास जाना है, या आप लोग किसी सदस्य के पास जा सकते हैं, या जैसे आप लोग शहर से हैं, जैसे शहर से हैं तो आप लोग वार्ड में जा सकते हैं, और या जहाँ कैंप लगा वहाँ पे जाके आपको इसे जमा कर देना है। जैसे आप लोग जमा कर देते हैं तो दोस्तों फिर जैसे वो लोग रजिस्टर कर देते हैं, यहाँ पे नीचे आप लोग देखते हैं ये सभी शो करा, वो लोग खुद यहाँ पे फिल करेंगे। इतना करने के बाद जैसे दोस्तों वहाँ पे वो लोग आवेदन कर देते हैं, रजिस्टर कर देते हैं, तो आपके नंबर पर दोस्तों यह कंफर्मेशन मैसेज आएगा और यहाँ पे रजिस्टर आईडी आपको मिल जाती है। दोस्तों फिर जैसे आपको आईडी मिल जाती है, आप लोग चेक करना चाहते हैं मेरा आवेदन हो गया है कि स्थिति क्या है, मुझे पैसा कम मिलेगा, आप लोग ये सब कुछ चेक करना चाहते हैं। और दोस्तों यहाँ पे बैंक अकाउंट ऐड करने कहीं भी ऑप्शन नहीं है, तो दोस्तों आपको अपने बैंक अकाउंट में आधार कार्ड को लिंक जरूर करके रखना है, क्योंकि आपके आधार कार्ड से जो बैंक अकाउंट लिंक होगा उसमें पैसा जाएगा। अगर आप लोग चेक करना चाहते हैं आपके आधार कार्ड से बैंक लिंक है कि नहीं, तो दोस्तों उसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। वहां पे आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोग इस साइट पे आ जाएंगे। तो यहाँ check Aadhaar bank seeding status ये ऑप्शन शो करा, तो दोस्तों यहाँ पे आपको आधार नंबर लिखना है, या आप लोग वर्चुअल आईडी भी ऐड कर सकते हैं। और यह इंटर सिक्योरिटी कोड, दोस्तों यहाँ पे यह कैप्चा कोड शो करेगा, यहाँ पे आपको फिल करना है, सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है, आपके नंबर पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी को वेरीफाई कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे शो कर जाएगा कि आपके आधार में कौन सा बैंक लिंक है। दोस्तों इससे आप लोग सब कुछ कर लेते हैं। फिर आपको जैसे रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाता है, आप लोग चेक करना चाहते हैं कि आपकी आवेदक की स्थिति क्या है, तो आपको इसी साइट पे आना है। यहाँ पे देखिए मुख्य पृष्ठ और आवेदक की स्थिति, आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। और दोस्तों यहाँ पे देखिए ऑनलाइन पंजीयन क्रमांक, सदस्य समग्र क्रमांक, ये ऑप्शन मिल जाता है। आपको यहाँ पे देखिए आईडी ऐड करना है। और दोस्तों यहाँ देखिए कैप्चा आपको यहाँ पे देखिए शो कर जाएगा, इसको ऐड करना है, फिर यहाँ खोजे वाले पे क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपका स्टेटस शो कर जाएगा। तो दोस्तों इस तरह आप लोग बहुत आसानी से मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं। और जैसे आप लोग आवेदन कर देते हैं, आप देखिए आपका देखिए आवेदन सक्सेसफुली हो जाता है। तो दोस्तों आपको हर महीने एक हज़ार रुपये मिलेंगे।